नमस्कार मित्रों हमारे चैनल इसके क्वाइंट में आपका श्वागत है पिछले वीडियो में मैंने ब्रिक्स के बारे में बताया था ब्रिक्स के क्वाइंटिटी में सिमेंट सैंड और नमबर्स ऑफ ब्रिक्स कैसे निकालते हैं और मोडलर ब्रिक्स के बारे में भी आपको बताया था उसके साइज के बारे में बताया था तो इसको अगर आप पीछे देखना चाहें तो आई बटन में आ रहा है लिंक उसके पर प्रेस करके पिछला वीडियो क देख सकते हैं तो उसके आगे चलते हैं तो मोडलर ब्रिक्स के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे मोडलर ब्रिक्स का साइज होता है 190 mm जो यहां देख रहा है आप 90 mm जो यहां देख रहा है और फिर 90 mm जो यहां देख रहा है तो मित्रों मोडलर ब्रिक्स का जो है तो यह मोडलर साइज हो गया लेकिन यह विदाउट मोर्टार है और जब इसको विथ मोर्टार देते हैं तो उसका डाइमेंसर लिया जाता है 200 mm इन्टू 100 mm इन्टू 100 mm यह आगे आपका विथ मोर्टार यह विदाउट और यह विथ तो सपोज किजिए कि हमारा ब्रिक का वाल का क्वेंटिटी ब्रिक वर्ट कहिए उसको 1mq है और 1mq में आप ब्रिक के साइज से जो मोर्टार के साथ है उसके साइज के हिसाब से आप यहां एक ब्रिक का क्वेंटिटी से डिवाइड कर देंगे ब्रिक वर्क के क्वेंटिटी को तो आपको number of bricks मिल जाएगा कैसे 200 mm को आप लिख सकते हैं मीटर में 0.20, 1000 mm का एक मीटर होता है और 100 mm को आप लिख सकते हैं 0.10 और फिर 100 mm को लिख सकते हैं 0.10 यह सब हो गया आपका मीटर में और इसको जब आप देखेंगे 1mq divided by 0.002mq हो गया और यह आपका आजाएगा 500 bricks modular bricks जिसका size है without mortar 190 mm 90 mm 90 mm और with mortar 200 mm 100 mm और 100 mm अगर without mortar भी इसको हम लोग देखना चाहेंगे कि कितना निकलता है तो with mortar जो इसका quantity है इसको आप यहां note करके रख लिए 0.002mq अब आईए इसको मेटाईगे quantity modular brick का 1mq जो पहले लिए थे और इसको number of bricks निकालना हमको है तो हमको एक brick के quantity से इसको divide कर देना है quantity of one brick जिसमें पहले किये थे with mortar में mortar के साथ वाला जो है यह बिना mortar का तो देखिए 1mq इसको 190 mm को आप मीटर में लिखेंगे तो 0.19 मीटर हो जागा और 90 को लिखेंगे तो 0.09 मीटर होगा और फिर 0.09 मीटर होगा इसको देखेंगे तो यह आजाएगा 1 divided by 0.001539 यह mq यह mq और इसको जब आप calculate करेंगे आपका आजाएगा 649.77 numbers वहाँ निकाले थे तो 500 आया था width mortar और यहाँ आगया 649.77 यह फंडा क्या है यह देखिए पहले आपने कहा था इसको नोट करके दखिए 0.002 यह width mortar था इसको minus कर दीजे बिना mortar वाले से 0.001539 यह आपका आजाएगा 0.00461 यह mq आजाएगा यह confusion नहीं हो इसको और इसको जो आप देखेंगे तो 0.000 0.00 461 461 divided by 0.002 0.002 जो यह था with mortar एक brick का quantity था और यह without mortar एक brick का quantity है without mortar एक नबबबे ओर नबबबबे 0.001539 यह without mortar यह तो mortar कितना आगया गया इन्टू हंडेड कर देजे आपको पता चल जाएगा कितना परसेंट यह आपका आजाएगा 23.05% कहने का मतलब जो है मोर्टार का परसेंटेज आगिया 23.05% तो ब्रिक का क्वेंटिटी कितना आजाएगा इसको 23 राउंड में माल लेजिए आसानी के लिए इसको 23 ही माल लेजिए तो ब्रिक का परसेंटेज कितना हो जाएगा 77% अब हमारा कितना आया है 649.77 इसको भी खत्र कर दीजिए इसकी जरुवत नहीं है तो आप देखिए 649.77 इसको मल्टिप्लाइ कर दीजिए 0.77 से क्यों क्योंकि 77% जो है ही ब्रिक है 23% जो है वो क्या है वो मोर्टार है तो यह आपका आजाएगा 500 नमबर्स कहने का मतलब विथ मोर्टार भी विदाट मोर्टार भी आपका आगया 500 नमबर्स मोर्टलाब ब्रिक का और विथ मोर्टार भी आया हुआ था 500 नमबर्स मोर्टलाब ब्रिक का तो कहने का मतलब यह हुआ कि मोर्टलाब ब्रिक में 23% ही वेट मोर्टार लिया जाता है वेट 23% यानि कि 1 MQ अगर है ब्रिक वर्क तो उसमें 23.23 MQ मोर्टार होगा मेरे समझ से सब किलियर है अगर मोर्टार नहीं रहता इतना होता चुकि मोर्टार है 23% तो 77% ही ब्रिक आएगा बकिये 23% मोर्टार आएगा जो 149.77 होगा 249 का मना इतना इसमें जो है मोर्टार आ जाएगा तो 500 नमबर ही आएगा दोनों इस्थिति में विदाउट मोर्टार भी और वित मोर्टार भी जो आपका नमबर ऑफ ब्रिक्स होगा वह 500 ही होगा तो वित्रों यही था यह वीडियो मोर्टार भी जो मोर्टार ब्रिक्स का संक्यां एक एम क्यू में 500 नमबर लाता है जिसका साइज 190,90 और 90 mm होता है विदाउट मोर्टार और वित मोर्टार 200 mm,100 mm और 100 mm होता है तो यह वीडियो अगर आपको फसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बिल आइकन को दबा दीजिए ताकर नोटिफिकेसन आपको तुरत मिल सके तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में फैंक लिए